हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-09 का Lesson 16 पढ़ने वाले हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे संवैधानिक विकास के बारे में। इस लेसन को टोटल हम तीन पार्ट में कवर करने वाले हैं। पार्ट वन और पार्ट टू की वीडियो में ऑलरेडी बना चुका हूँ। पार्ट वन के अंदर में हमने बात किया था साइमन कमीशन के बारे में, साइमन कमीशन का गठन क्यों हुआ था, इसका उद्देश्य क्या था और इसका लोगों के ऊपर में क्या इम्पैक्ट पड़ा, रिएक्शन क्या था, इसके बारे में हमने पार्ट वन के अंदर में डिस्कस किया था। पार्ट टू के अंदर में हमने बात किया था नेहरू रिपोर्ट के बारे में। नेहरू रिपोर्ट क्या है, इसके उद्देश्य क्या थे, इसके अंदर में कौन-कौन से प्रावधान थे और क्या सुझाव दिया गया नेहरू रिपोर्ट के थ्रू, इसके बारे में हमने पार्ट टू के अंदर में। आज की जो हमारी वीडियो रहेगी पार्ट थ्री की रहेगी, जिसके अंदर में हम बात करेंगे 1935 के अधिनियम के बारे में। 1935 का अधिनियम क्या है, इसके अंतर्गत क्या-क्या चीज़ें आती हैं, ठीक है, इसकी जरूरत क्यों पड़ी और आगे क्या इसका इम्पैक्ट पड़ा, इसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और डिटेल में समझते हैं। अगर हम बात करते हैं 1935 के अधिनियम के बारे में, तो इसका पूरा नाम है भारत सरकार अधिनियम 1935। और इस टॉपिक को समझने से पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि सिनेरियो किस प्रकार का था 1935 के अंदर में। 1935 के अगर आप सिनेरियो की बात करो तो 1935 के दौर में भारत जो था ब्रिटिश सरकार का गुलाम था, ब्रिटिश गवर्नमेंट के गुलाम था। गुलामी के दौर में भारत के अंदर में चारों तरफ अलग तरह की क्रांति का दौर चल रहा था, जगह जगह आंदोलन हो रहे थे, युवाओं के अंदर में क्रांतिकारी विचारधारा, जो राष्ट्रभक्ति जो विचारधारा थी वो विकसित हो रही थी, एक इस तरह का माहौल था। और अंग्रेजी सरकार ये प्लान कर रही थी कि हम कैसे और लंबे समय तक भारत को गुलाम बना के रखें और अपने अधीन रखे, ये प्लान किया जाता था, जिसके तहत उनका पहला कदम था भारत सरकार अधिनियम 1935 को लेकर आना। अब ये है क्या, इसको हम डिटेल से समझते हैं। ये वाला क्वेश्चन जो है कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और डिटेल में समझते हैं। 1935 का जो सरकारी अधिनियम है वो असंतोषजनक जनक माना गया, लोग उससे सेटिस्फाई नहीं थे। इसके अंदर में काफ़ी सारी खामियां भी थी, अपर्याप्त प्रावधान इसके अंदर में हमें देखने के लिए मिल जाते हैं। जैसे कि आप देखोगे भारत के जो भी लोग थे जो राष्ट्रवाद की बात कर रहे थे, जो स्वशासन की मांग कर रहे थे, भारत की आज़ादी की मांग कर रहे थे, वो इनडायरेक्टली स्वशासन की मांग कर रहे थे। स्वशासन मतलब क्या था? स्व मतलब अपना, शासन मतलब राज करना। हम भारत के ऊपर में राज करें, हम भारतीय हैं, भारत हमारा देश है, भारत के ऊपर में हमारा राज हो, इसकी वो मांग कर रहे थे, स्वशासन की मांग कर रहे थे। तो जो 1935 का कानून था ना, कहीं ना कहीं हमें ये राइट देता था स्वशासन करने का। कहने का मतलब क्या कि जैसे आज कनाडा के अंदर में होता है, फ्रांस के अंदर, कनाडा के अंदर में होता है, या ऑस्ट्रेलिया के अंदर में होता है, न्यूजीलैंड के अंदर में होता है, ठीक है, जहाँ पे जो मेन है ना, जो मेन पावर है वो किंग के हाथ में होता है। और किंग कौन है? तो जो ब्रिटेन के किंग होते हैं ना, वही यहाँ पे रेगुलेट करते हैं, वही उसको संभालते हैं। और नाम मात्र की पावर बाकी लोगों के पास में होती है। नाम मात्र की तो नहीं कह सकते, एक तरह से पूरा संचालन ही वही करते हैं, पर किंग की पावर ही आज के समय में नाम मात्र रह गई है। पर यहाँ पे जो 1935 का अधिनियम आया था ये जस्ट उल्टा था उस टाइम के हिसाब से, क्योंकि कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड आज भी ब्रिटेन के अधीन है, वो कभी आज़ाद नहीं हुए। बस डिफरेंस ये था कि भारत के अंदर में थोड़ी चीज़ें अलग थी, ठीक है, साउथ एशिया के अंदर में या फिर आप अफ्रीका की बात करो वहाँ तो थोड़ी चीज़ें अलग थी, जिसके कारण से वो गुलामी का दौर उनको देखने के लिए मिलता है। पर वहीं पर अगर आप कनाडा की बात करो, अमेरिका की बात करो, ऑस्ट्रेलिया की बात करो, तो वहाँ पे थोड़ा अलग माहौल है यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है, क्योंकि सेम कल्चर सेम रिलीजन, इसका भी इम्पैक्ट हमें उसके कारण से एक इम्पैक्ट रहता है। अब यहाँ पे हमारे द्वारा मांग की जा रहा था स्वशासन का, स्व मतलब अपना शासन हो, ठीक है। तो ब्रिटिश सरकार ने बोला ठीक है हम अधिनियम लेकर आते हैं 1935, जिसके अंतर्गत हम आपको राइट देते हैं कि आप अपना सैन्य गठन कर सकते हो, आप अपना विदेश नीति तय कर सकते हो, किसके साथ दोस्ती करना है, किसके साथ व्यापार करना है ये तय कर सकते हो, आर्थिक नीति तय कर सकते हो, ठीक है, कौन मुख्यमंत्री बनेगा कौन नहीं बनेगा, किसके पास क्या राइट होना चाहिए नहीं होना चाहिए, क्या कानून होना चाहिए, वो सब कुछ आप तय कर सकते हो। पर इनडायरेक्टली पूरा जो कंट्रोल होगा ना वो ब्रिटिश सरकार के पास में होगा। और भारत के अंदर में इसको लेकर भी दो वर्ग में लोग बढ़ चुके थे। एक वर्ग जो 1935 के कानून को सपोर्ट करता था, पर वहीं पर जो दूसरा वर्ग था जो राष्ट्रवाद की भावना रखता था वो इस कानून को सपोर्ट नहीं कर रहा था। इस कानून को लेकर जो राजनेता थे भारत के वो भी परेशान थे। इसका रीजन क्या था कि उनका मानना था कि जिस अधिकार क्षेत्र पर उनको जिम्मेदारी दी गई कि आप इसको कंट्रोल करोगे, आप इसको संभालोगे, आज से आपकी ये जिम्मेदारी है, कहीं ना कहीं अभी भी उस पूरे अधिकार मतलब जो वो जो क्षेत्र था उस पर ब्रिटिश अधिकारियों का अधिकार माना जा रहा था। कहा गया कि आप इस देश को संभालोगे, इस राज्य को संभालोगे, पर कहीं ना कहीं जो पूरा रेगुलेशन जो काम है ना वो ब्रिटिश के अधिकारी ही करने वाले थे, तो वो नाम मात्र का ही रह जाना था। ये चीज़ें यहाँ पे देखा गया। साइमन कमीशन की समीक्षा करने के लिए रिपोर्ट भेजी जाती है भारत के अंदर में। साइमन कमीशन आता है, आपने साइमन कमीशन के बारे में पहला पार्ट के अंदर मैंने डिटेल से पढ़ाया था, जिसके अंदर में जो भारत की स्थिति होती है ना उसकी समीक्षा करता है साइमन कमीशन कि भारत के अंदर में क्या कंडीशन है, किस तरह की चीज़ें हैं, और उसका समीक्षा करने के बाद, समायोजन करने के बाद एक कंक्लूजन रिपोर्ट वो सौंपता है कि भारत के अंदर में यही स्थिति है, इसके आधार पर ये चीज़ें वो रिकमेंड करता है कि ये चीज़ें हम कर सकते हैं। पार्ट वन के अंदर में मैंने बताया था कि क्या क्या चीज़ होते हैं। साइमन कमीशन की रिपोर्ट के बाद में यह स्पष्ट हो जाता है कि जो ये रिपोर्ट है ना असंतोषजनक है, और जो भी राष्ट्रवाद की विचार विचारक लोग होते हैं, क्रांतिकारी लोग होते हैं, वो इसको असंतोषजनक मानते हैं, और लोगों के अंदर में ये चीज़ें हो जाती है। ये जो रिपोर्ट थी ना सही तरीके से दिखाया नहीं गया चीज़ों को, वो अपने हिसाब से एक मतलब दिखा देता है कि भारत के अंदर में ये चीज़ों की जरूरत है, जिसके आधार पर यह आगे 1935 की कार्रवाई की जाती है। जिसके कारण से अब क्या होता है, ये रिपोर्ट के कारण से क्या होता है कि लंदन के अंदर में गोलमेज सम्मेलन का आयोजन किया जाता है, ठीक है। और गोलमेज सम्मेलन जो होता है, राउंड टेबल जिसे हम कॉन्फ्रेंस कहते हैं, भारतीय समुदायों के प्रतिनिधियों के साथ में यहाँ पे चर्चा की जाती है। जो भारतीय समुदाय के प्रतिनिधि थे इस गोलमेज सम्मेलन के अंदर में पार्टिसिपेट करते हैं। पर यहाँ पे असमर्थता के कारण से जो भारतीय मूल के जो प्रतिनिधि थे उन्होंने यहाँ पे समर्थन नहीं दिया, उनको समर्थन नहीं किया, जिसके बाद क्या होता है कि गोलमेज सम्मेलन क्या होता है विफल हो जाता है यहाँ पर। जिसके बाद भारत के जो अधिनियम 1933 है उसको गोलमेज के सुझावों के आधार पर श्वेत पत्र प्रकाशित के बाद शुरू हो जाता है। जो गोलमेज सम्मेलन था उसके अंदर में कुछ सुझाव दिए गए, सफल तो नहीं हुआ पर उसके अंदर में कुछ ना कुछ सुझाव दिए गए कि किस तरीके से क्या क्या करना है। और भारत का संविधान गठन करने पे मेन सुझाव था साइमन कमीशन का भी, गोलमेज सम्मेलन का भी कि भारत का संविधान गठन होना चाहिए। तो 1933 के अंदर में इसको संविधान, भारतीय संविधान को गठन करने के लिए एक पूरा मतलब सुझावों पर एक काम करना शुरू कर दिया जाता है और एक श्वेत पत्र, जिसे हम व्हाइट पेपर प्रपोजल भी बोलते हैं, श्वेत पत्र प्रकाशित होने के बाद ये काम शुरू हो जाता है कि किस तरीके से भारत का संविधान बनना है, क्या चीज़ें होना है, क्या रूल रेगुलेशंस रहना है, इसको लेकर यहाँ पे कार्य किया जाता है। ठीक है, यहाँ पे अगर आप बात करोगे वायसराय लॉर्ड लिन लिथो लिथनगो करके यहाँ पे होते हैं, वायसराय थे, इनके द्वारा ये व्हाइट पेपर प्रपोजल के लिए समीक्षा करने के लिए एक कमेटी नियुक्त किया जाता है, जिसका अध्यक्ष इनको बनाया जाता है, इन वायसराय को बनाया जाता है। ठीक है, जिनका नाम था लॉर्ड लिन लिथगो करके इनका नाम था और इनको व्हाइट पेपर प्रपोजल का अध्यक्ष बनाया जाता है। अब ये व्हाइट पेपर प्रपोजल है क्या, जिसको हम हिंदी में श्वेत पत्र भी बोलते हैं, श्वेत पत्र के प्रस्ताव। कि इसमें क्या था कि जैसे गोलमेज जो सम्मेलन हुआ ना लंदन के अंदर में, उसको वो सफल तो नहीं रहा, पर उसके अंदर में कुछ सुझाव दिया गया। साइमन कमीशन की रिपोर्ट आई, उसके अंदर में भी कुछ सुझाव दिए गए, जिसके आधार पर यह तय किया जाता है कि हम भारत के लिए संविधान बनाएंगे, भारत को हम राइट देंगे कि अपना संविधान बना सकते हैं। उसके अंदर में और भी चीज़ें थी कि लोग उसमें डायरेक्ट पार्टिसिपेट तो नहीं कर रहे थे, काफ़ी सारी चीज़ें थी उसके अंदर में, पर यहाँ पे कहा जाता है कि भारत का संविधान बनने वाला है। तो जिसके आधार पर यहाँ पे श्वेत पत्र एक यहाँ पे प्रकाशित किया जाता है कि क्या क्या चीज़ होने वाला है, इसके अंदर में क्या क्या चीज़ें रहने वाली है, इसको लेकर यहाँ पे चीज़ें कही जाती हैं। आगे मैं बात करूँ ब्रिटिश संसद के अंदर में एक रिपोर्ट को मंजूरी, जो मतलब जो भी रिपोर्ट होते हैं ना ब्रिटिश संसद के द्वारा में रिपोर्ट और बिल को मंजूरी दी जाती है। जो रिपोर्ट व्हाइट पेपर प्रस्ताव था, रिपोर्ट था, और जो भी बिल था ना कि 1933 के अंदर में ये चीज़ होना है, इसको यहाँ पे मंजूरी दे दी जाती है कि हाँ चलो ये चीज़ होने वाला है, इसको लेके मंजूरी दी जाती है। शाही सहमति के बाद में भारत सरकार अधिनियम 1935 को देश में लागू कर दिया जाता है। अब यहाँ पे शाही सहमति क्या है, जैसे कि आपको पता होगा ब्रिटिश सरकार के अंतर्गत जो भी रूल रेगुलेशन होते थे ना, कहीं ना कहीं राजा के अंतर्गत, राजा के फैसले के बाद ही वो आगे लागू किया जाता था, जिसके बाद उसको सही तरीके से लोगों के ऊपर में इम्प्लीमेंट किया जाता था, और जो राजा का फैसला होता था ना उसको हम शाही सहमति के तौर पे कहते हैं। राजा ने बोल दिया कि हाँ दिन तो दिन रात तो रात, राजा के द्वारा ही यहाँ पे कानून का निर्वाह किया जाता था, उसी को हम शाही सम्मति कहते हैं। शाही सम्मति जब होता है कि हाँ भारत के अंदर में चीज़ होना है, तो भारत के अंदर में भारत सरकार अधिनियम 1935 को लागू कर दिया जाता है। भारत के लिए सरकार को एक संघीय स्वरूप पर स्थापित किया जाता है। ठीक है, मतलब इसके अंदर क्या क्या था कि भारत का जो पूरा ढांचा है ना, एक संघीय स्वरूप के अंदर में विकसित किया जाना है कि किस प्रकार से सरकार चलेगा, किस तरह से चीजें विकसित होंगी, यहाँ पे इसके बारे में बात किया जाता है। एक संघीय रूप में इसको विकसित किया जाता है। अगर आप बात करोगे कि 1935 का जो कानून था भारत सरकार अधिनियम जिसको हम बोलते हैं, ये किस आधार पर बनाया गया, तो इसके जो प्राथमिक स्रोत थे वो तीसरा गोलमेज सम्मेलन से लिया गया, 1933 का जो श्वेत पत्र था व्हाइट पेपर प्रपोजल उससे लिया गया, संयुक्त चयन कमेटियों की जो रिपोर्ट थी, जो एक कमेटी बनाई गई जिसके अध्यक्ष थे वायसराय लॉर्ड लिनलिथगो करके जो थे, इनके जो रिपोर्ट आई, कमेटी की रिपोर्ट आई, इसके आधार पर लिया गया। साइमन कमीशन की रिपोर्ट के आधार पर इस कानून को तैयार किया गया। दोस्तों यहाँ पे नॉइस आ रही होगी आपको आलू बेचते हुए, तो मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि अवॉइड करना, क्योंकि जो आज का टाइम है ना दिल्ली के अंदर में रेवोल्यूशन आ गया है ऑल ओवर इंडिया के अंदर में, जो भी चीज़ें होती है ना बेचने का जो तरीका है वो चेंज हो गया, तो ये चीज़ें आपको डेली बेसिस पर सुनने के लिए मिलने वाला है और वी कांट स्टॉप इट, ठीक है। तो यहाँ पे प्राथमिक स्रोत के तौर पे हम इसको देखते हैं कि चार चीज़ों से लेकर बनाया गया ये कानून का प्रपोजल के तौर पे इसको लेके चला गया, जिसके अंदर में आ जाता है पहला तीसरा गोलमेज सम्मेलन जो हुआ उसके अंदर में जो भी बातें रखी गई, जो भी सुझाव रखे गए उसको यहाँ से अडॉप्ट किया गया। 1933 का जो श्वेत पेपर था, जो व्हाइट पेपर प्रपोजल था उसको लिया गया। उसके व्हाइट पेपर प्रपोजल के लिए जो कमेटी बनाई गई, उसका जो कमेटी की जो रिपोर्ट आई, किस तरह से क्या चीज़ें होने वाली है, साइमन कमीशन की जो रिपोर्ट आई, उसके आधार पर इन चीज़ों का उपयोग करके 1935 का अधिनियम बनाया गया, ठीक है। आगे हम बात करते हैं मुख्य विशेषताओं के बारे में कि इस रिपोर्ट का और ये 1935 का जो कानून था भारत सरकार अधिनियम 1935, इसका क्या विशेषता थी, इसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। बट वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मैं आप सभी व्यूवर से एक रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर अभी तक आपने हमारे The E Nub चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ठीक है, जिससे आपको टाइम टू टाइम आपको जो MA History से रिलेटेड वीडियो हैं और भी कॉलेज से रिलेटेड वीडियो हैं आपको टाइम टू टाइम यहाँ पे देखने के लिए मिलने वाला है। और आपको कुछ पे नहीं करना उसके लिए, आप डायरेक्टली यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट में सारे वीडियोस दे सकते हो। आपको MA History का नोट चाहिए तो डायरेक्टली आप गूगल Blogger पे जा सकते हो, जहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट में आपको MA History का नोट्स मिल जाएगा। इस चैप्टर का भी आपको नोट्स चाहिए तो डायरेक्टली आप वहाँ पे जाके ले सकते हो। रिक्वेस्ट यही रहेगा कि जो हमारा The E Nub है ऑलरेडी साठ हज़ार के सब्सक्राइबर पे पहुँच चुका है, ठीक है। आप जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कीजिए अगर अभी तक आपने नहीं कर रखा है। अगर आपका कोई दोस्त है जिसने अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर रखा है या उसको आपने शेयर नहीं किया है, उसको हमारे चैनल के बारे में नहीं बता रखा है, तो उसको भी लिंक भेजिए, जिससे हमारा जो गोल है एक लाख सब्सक्राइबर का वो जल्दी से जल्दी हमारा पूरा हो सके और हम एक लाख के नंबर को टच कर सकें। और बिना आपके सपोर्ट के ये गोल पूरा नहीं हो सकता। और आपका एक एक लाइक से सब्सक्राइब होता है ना, हमें मोटिवेशन मोटिवेशन करता है, मोटिवेट करता है कि हम और अच्छे से वीडियो बना सके और अच्छे से मेहनत कर सके और आपके लिए अच्छी क्वालिटी में अच्छी वीडियो और अच्छी कंटेंट के साथ में लेकर आ सकें। मुख्य विशेषताओं के बारे में अगर मैं बात करूं तो एक अखिल भारतीय संघ जो था, प्रांतीय स्वायत्तता की स्थापना की गई, ठीक है। यहाँ पे जो इस ये जो पूरा कानून था 1935 का, जिसके अंतर्गत क्या था कि एक अखिल भारतीय संघ और प्रांतीय स्वायत्तता की स्थापना की गई। अखिल भारतीय संघ क्या था कि किस तरह से भारत को रेगुलेट करना है, भारत के अंदर में जो राज्य है, प्रांतीय व्यवस्था है, उसको किस तरह से स्वायत्तता प्रदान करना है, इसका यहाँ पे स्थापना किया गया। विभिन्न जो प्रांत थे, जो छोटे छोटे राज्य बने हुए थे, राजा महाराजा जिसको लीड करते थे, प्रांत थे और रियासतें थे, उनको मिलाकर एक गणतंत्र, भारत को एक गणतंत्र का दर्जा देने की बात की गई। प्रांत क्या छोटे छोटे राज्यों में बटा हुआ था, रियासतों में बटा हुआ था, जहां पर राजा महाराजा राम काम करते थे। तो कुछ जो हिस्से थे जो अंग्रेजों के हाथ में डायरेक्टली थे उसको हम प्रांत के तौर पे देखते हैं। कुछ जो हिस्से राजा महाराजाओं के कंट्रोल में थे जिसको हम रियासत के तौर पे देखते हैं। तो इनको मिलाकर इस कानून के अंतर्गत एक गणतंत्र का दर्जा प्राप्त करने की बात की गई। देशवासियों के देशवासी जो थे उनको प्रांतीय सरकार बनाने का अधिकार दिया गया कि वो अपने आधार पर, अपने चयन के आधार पर प्रांतीय सरकार बना सकते हैं, कि जो भी उनके प्रांत के अंदर में सरकार बनाना चाहते हैं, जिस तरीके से बनाना चाहते हैं, वहाँ पर वोटिंग के अधिकार के हिसाब से वो बना सकते हैं।
सभी भारतीयों को राज्य से बने एक भारतीय संघ का निर्माण की बात की गई, ठीक है, कि मतलब राज्यों से बनकर सभी भारतीय भारतीय राज्य जितने भी है ना, छोटे छोटे जो टुकड़े में बटे हुए थे, चाहे प्रांतों की बात करो चाहे रियासतों की बात करो, उनसे मिलाकर एक भारतीय संघ का निर्माण हो, ठीक है, प्रॉपर एक भारत का निर्माण हो, इसके बारे में यहाँ पे बात किया गया। ब्रिटिश भारत में जो गवर्नर के प्रांत थे और मुख्य आयुक्त के प्रांत भी इसके अंदर में शामिल थे। ऐसा नहीं था कि जो ब्रिटिश भारत के गवर्नर के प्रांत आ रहे हैं, जहाँ पे ब्रिटिश भारत के रूल है प्रॉपर तरीके से, उसको अलग कर दिया जाएगा, जो ब्रिटिश भारत के कंट्रोल में नहीं उसको सिर्फ यहाँ पे बात किया जा रहा है, उसकी यहाँ पे बात नहीं की जा रही है, पूरे प्रॉपर उसकी बात की जा रही थी कि एक संगठित यहाँ पे संघ का निर्माण हो, भारतीय संघ का निर्माण हो, इसके बारे में बात किया गया। भारत की जो सरकार थी ब्रिटिश ताज के अधीन यहाँ पे कार्य करती थी। भारत की सरकार जो थी ब्रिटिश ताज के अधीन का कहने का मतलब ये था कि जैसे ये जो नियम था ना, नियम से पहले और नियम के पश्चात ये माना गया कि कहीं ना कहीं ये ब्रिटिश ताज के अंतर्गत ही ये कार्य करने वाली है। ब्रिटिश ताज के अंतर्गत का मतलब क्या कि जो ब्रिटेन के राजा महाराजा जो भी होंगे ना, रानी राजा जो भी होंगे, वो जो बोलेंगे ना वही कार्य किया जाएगा, उसके अंतर्गत ही यहाँ पे ऑर्डर फॉलोअप किया जाएगा, ये चीजें यहाँ पे बोली गई। साथ साथ में प्रांतों को उनको प्रवासी क्षेत्र, जो अगर देखोगे प्रांतों को जो उनके प्रभाषित क्षेत्र थे, प्रशासन की स्वायत्ता इकाइयों के रूप में कार्य करने की अनुमति दी गई कि जो भी प्रांत के क्षेत्र है, प्रभाषित क्षेत्र की इतना एरिया इस प्रांत का है, तो वहां पे अधिकार दिया गया, स्वायत्ता दिया गया कि भाई राइट है आपके पास, प्रॉपर आप अपने तरीके से वहां पे कार्य कर सकते हो, उसको कार्य करने की अनुमति यहाँ पे दी गई। जैसे जो प्रांत हुआ करते थे उसमें वायसराय का कमांड होता था, ठीक है, वहाँ पे गवर्नर जनरल का कमांड होता था, ठीक है, तो वहाँ के जो प्रमुख आयुक्त होते थे ना, उनका कमांड होता था उस प्रांत के ऊपर में, तो उसको यहाँ पे खत्म करते हुए ये कहा गया कि आप यहाँ पे कार्य अपने हिसाब से कर सकते हैं, तो ये भी एक इसके अंदर में रखा गया। केंद्र और इकाइयों के बीच में तीन सूचियों के आधार पर शक्तियों का बंटवारा किया गया, ठीक है। सबसे मेन क्या होता है कि पावर को बांटना, जो शक्तियों का विभाजन होता है ना, कि किस तरीके से शक्तियों का विभाजन किया जाए, बांटा जाए कि भैया ये वाला काम तू करेगा, ये वाला काम मैं करूंगा, इतना पावर मेरे पास, तेरे पास इतना, जिससे आपस में मतभेद ना हो। तो शक्तियों यहाँ पे तीन सूची बनाई गई, तीन सूचियों के आधार पे केंद्र और इकाई जो छोटे छोटे प्रांत थे ना, इकाई थे, उनके उनके बीच में तीन सूचियों के आधार पर शक्तियों का बंटवारा किया गया। दलित जातियों, महिलाओं और मजदूर वर्ग के लिए अलग से निर्वाचन व्यवस्था की गई कि किस तरीके से वो अलग से निर्वाचन कर सकते हैं, चुन सकते हैं, इलेक्शन लड़ सकते हैं या चुन सकते हैं, उसके बारे में यहाँ पे बात की गई। इस कानून के तहत भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना की गई, एक संघीय लोक आयोग की स्थापना की गई। लोक आयोग क्या होता है, जिसे हम यूपीएससी आज के समय बोलते हैं कि भैया आईएएस बनना है, आईपीएस बनना है, तो लोक सेवा आयोग की स्थापना की गई, एक संघीय जो केंद्र सरकार के अंतर्गत कार्य करती थी, किस तरीके से वो चीजें करना है उसके बारे में। दो या दो दो या दो से अन्य प्रांतों के लिए एक प्रांतीय लोक सेवा आयोग और संयुक्त लोक सेवा आयोग की स्थापना की गई। कुछ प्रांतों के लिए क्या किया गया कि एक प्रांतीय लोक सेवा आयोग की स्थापना की गई, ठीक है, जिसमें रीजनल जो मतलब स्टेट लेवल पे जो आई यूपीएससी वाले होते हैं ना, व्हाइट कॉलर जॉब जिसे हम बोलते हैं, ठीक है, बीएससी बीपीएससी, तो वो इसके अंदर में रखा गया और यहाँ पे यूपीएससी भी यहाँ पे रखी गई। अंग्रेजों के द्वारा ही यूपीएससी का जो एग्जाम था आपका आईएएस आईपीएस बनने का, वो अंग्रेजों के द्वारा ही यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया गया था। वहाँ पे भारतीय सरकार का कोई योगदान नहीं बोला जा सकता है। साथ साथ में एक संघीय न्यायालय की स्थापना, ठीक है, प्रॉपर तरीके से एक न्यायिक व्यवस्था हो, जहाँ पे पहले देखोगे तो अंग्रेजी सरकार ही न्यायालय को रेगुलेट करती थी किस तरीके से रूल रेगुलेशन जो है, पर यहाँ पे एक संघीय संघीय न्यायालय न्यायालय जहाँ पे मेन सेंट्रल गवर्नमेंट उसको रेगुलेट करेगी, किस तरीके से चलेगा, क्या चलेगा, किस तरह से नहीं चलेगा, क्या रूल रेगुलेशन होना चाहिए, प्रॉपर तरीके से एक संघीय न्यायालय जो सभी के लिए ओपन हो, उसके लिए यहाँ पे बात की गई। पहली बार भारत के संविधान रूपरेखा तैयार करने के लिए संविधान सभा का इसके अंतर्गत गठन किया गया, जिसके अंतर्गत संविधान किस तरह से तैयार होगा इसके बारे में बात किया गया। ठीक है, समझ में आता है। तो कुछ ये प्रमुख विशेषताएं थी इस कानून के जो हम बात करते हैं भारत सरकार अधिनियम 1935। अगर हम इसके उद्देश्य के बारे में बात करें कि क्या उद्देश्य थे, तो भारत सरकार के अधिनियम 1919 के द्वारा द्वैत शासन को समाप्त करने की बात की गई। द्वैत शासन होता क्या है? तो द्वैत शासन मतलब क्या होता है कि एक सरकार, एक ऐसी सरकार जिसमें दो शासक मिलकर सत्ता का संचालन करते हैं। एक स्टेट गवर्नमेंट हो गई, एक सेंट्रल गवर्नमेंट हो गई। स्टेट गवर्नमेंट अपने हिसाब से अपना रेगुलेशन कर रही है, सेंट्रल गवर्नमेंट अपने हिसाब से रेगुलेशन कर रही है। तो द्वैत शासन के बारे में बात की गई, द्वैत शासन की जो सत्ता थी उसको समाप्त किया गया, इसके अंतर्गत ये माना गया। और केंद्र में द्वैत शासन की स्थापना की गई। केंद्र में पहले मतलब क्या होता था कि अलग अलग बटा हुआ था, जैसे भारत टोटल पाँच सौ पैंसठ राजवाड़ों में बटा हुआ था, तो टोटल यहाँ पे पाँच सौ पैंसठ शासन करने वाले लोग थे। पर यहाँ पे जो अब उस तरह की गतिविधि लाई गई जहाँ पे जो द्वैत शासन था वो केंद्र के अंतर्गत लाया गया, जहाँ पे मेन सेंट्रल गवर्नमेंट होगी उसके अंतर्गत छोटे छोटे राज्य उसके अंदर में कार्य करेंगे। तो ये चीजें यहाँ पे रखा गया। द्वैत शासन समझ में आ गया। द्वैत शासन क्या होता है? ब्रिटिश सरकार के प्रांतों के लिए आशंक और सभी रियासतों के अंदर में भारतीय संघ की स्थापना की गई। जो भी ब्रिटिश रियासत थे या ब्रिटिश प्रांत थे जिस जिसके ऊपर में ब्रिटिश सरकार का प्रॉपर डायरेक्टली कंट्रोल होता था, और कुछ ऐसे संघ थे, रियासतें थी जिस पे राजा महाराजाओं का कंट्रोल होता था, तो दोनों को मिलाकर भारतीय संघ की यहाँ पे स्थापना की गई। भारत में ब्रिटिश शासन को सुरक्षित रखने के लिए और बनाए रखने की मांग की जाने लगी कि हम किस तरीके से भारत के अंदर में ब्रिटिश शासन को सुरक्षित रख सकते हैं। और ये जो पूरी व्यवस्था थी ना, कहीं ना कहीं ये कानून लाना ब्रिटिश सरकार को सुरक्षित, ब्रिटिश शासन को सुरक्षित रखने के लिए ही यहाँ पे कार्य किया जा रहा था, जिससे ब्रिटिश सरकार यहाँ पे, ब्रिटिश सरकार, ब्रिटिश शासन यहाँ पे सुरक्षित रह सके और लंबे समय तक भारत के अंदर में कार्य।
कर सके। भारत सरकार के लिए प्रावधान किए गए, अलग अलग तरीके के यहाँ पे रूल रेगुलेशन इंट्रोड्यूस किया गया, प्रावधान किए गए, ठीक है। भारत की सरकार जो थी ब्रिटिश ताज के अधीन रखा गया कि किस तरीके से यहाँ पे रूल रेगुलेशन होगा, सब कुछ ब्रिटिश ताज के अंतर्गत आएगा, ये यहाँ पे चीजें की गई। 1935 के अधिनियम के अंतर्गत कुछ अनुसूचियों को इंट्रोड्यूस किया गया। टोटल यहाँ पे अगर आप देखोगे तो 10 अनुसूचियां आती हैं, जिसके अंदर में पहली जो अनुसूची है वो संघीय विधायिका की संरचना के बारे में बात करती है। दूसरे अनुसूची के अंदर में ऐसे प्रावधान जिन्हें परिग्रह को प्रभावित किए बिना संशोधित किया जा सकता था। सूची नंबर अगर तीन की बात करोगे तो गवर्नर जनरल और गवर्नरों के बारे में, गवर्नर के बारे में बात करती थी कि किस तरह से गवर्नर जनरल की पावर होती है, क्या गवर्नर होते हैं, उसके बारे में बात करती है। अनुसूची चार के अंदर में शपथ और प्रतिज्ञा के बारे में बात किया गया, जैसे जो भी नेता शपथ लेता है, प्रतिज्ञा लेता है तो क्या होता है, उसके बारे में डिस्कस किया गया। सूची पाँच के अंदर में अगर आप देखोगे तो प्रांतीय विधानमंडलों की संरचना के बारे में बात किया गया। छः के अंदर में मताधिकार के बारे में बात किया, सात के अंदर में विधायिका सूची के बारे में बात किया गया, आठ के अंदर में संघीय रेलवे प्राधिकरण के बारे में बात किया गया, नौ के अंदर में एक महासंघ की स्थापना के बारे में बात की गई, ठीक है। और जो अगली छह सूची थी उसको बर्मा से संबंधित उसके अंदर में चीजें रखी गई थी। बर्मा से संबंधित क्यों, जो 1935 का अधिनियम आया था ना, एक साथ दो देशों के लिए इंट्रोड्यूस किया गया था, बर्मा के लिए और भारत के लिए इंट्रोड्यूस किया गया था, जिसमें सूची नंबर एक से लेकर टोटल नौ तक का जो पूरा था ना यहाँ पे, वो भारत के लिए था। और उसके बाद की जो अगली छह सूची थी वो बर्मा के लिए रखी गई थी, जहाँ पे बर्मा के बारे में बताया गया कि किस तरह से क्या चीजें वहाँ पे होने वाली हैं। अगर आप इस अधिनियम की कमियों की बात करो कि क्या कामियाँ कमियाँ थी, ठीक है, तो यहाँ पे महासंघ की योजना असंतोषजनक थी। जो यहाँ पे ये बात किया गया कि भारत को हम किस तरह से मिलाएंगे एक संघ के रूप में, वो कहीं ना कहीं असंतोषजनक मानी जा रही थी, प्रॉपर तरीके से फॉलोअप नहीं किया जाना था। इसके रीजन क्या था कि जैसे ये चाहते थे कि इस अधिनियम के अंतर्गत एक संघीय प्रणाली स्थापित हो जहां पे सभी गवर्नमेंट एक साथ मिलकर कार्य कर सके। संघीय प्रणाली स्थापित करने में वो असफल रहे, क्योंकि जो भी जब इस तरह का रूल रेगुलेशन आया ना, तो जितने भी रियासतें थे या जो ऐसे थे वो अपने आप को स्वतंत्र घोषित करने लगे कि भैया मैं अलग होना चाहता हूँ, मैं आज़ाद होना चाहता हूँ, मैं स्वतंत्र होना चाहता हूँ, इस तरीके की चीज़ें करने लगे। ब्रिटिश प्रांतों में भारतीय प्रांतों को एक साथ लाने का प्रयास किया गया। ब्रिटिश जो प्रांत थे और भारतीय प्रांत थे दोनों को मिलाने का प्रयास किया गया, लेकिन वो ऐसा करने के लिए बाध्य नहीं थे कि ऐसा कोई नहीं था भाई एकदम बंदूक की नोक पे लेकर आना, ऐसा भी नहीं था। तो जिसके कारण से क्या हुआ कि कई सारे प्रांतों ने शामिल होने से इनकार कर दिया और स्वतंत्रता की मांग करने लगे, जिसके कारण से भी आप देखोगे ना तो यहाँ पे जो महासंघ का जो योजना थी वो असंतोषजनक मानी गई। और देखोगे जैसे आप उन्नीस सौ सैंतालीस में हमारा देश आजाद हुआ, जब अंग्रेज भारत से जा रहे थे ना, तो भारत पहले पूरा एक था, अखंड भारत था अंग्रेजों के टाइम पे। पर जब अंग्रेज भारत से जाने लगे ना, तो अंग्रेजों ने क्या किया, भारत को पाँच सौ पैंसठ टुकड़ों में बांट दिया।
जितने भी राजा थे, जितने भी प्रांत थे, जितने भी रियासतें थे, सबको उन्होंने अधिकार दे दिया कि आप अपने मर्जी के मालिक हो, हम यहाँ से जा रहे हैं, आपको जो करना है ना वो कर लो। आप भारत के साथ मिलना चाहते हो भारत के साथ मिल जाओ, पाकिस्तान के साथ जाना चाहते हो पाकिस्तान के साथ चले जाओ, स्वतंत्र होना चाहते हो स्वतंत्र होकर चले जाओ। पर यहाँ पे हमारे एक जो व्यक्ति हैं जो राजनीतिक के अंदर में जिनका छवि कोई, जिस उनके बराबर कोई इतनी बड़ी छवि रखता ही नहीं है, ठीक है, सरदार वल्लभ भाई पटेल, जिसे हम लौह पुरुष आयरन मैन के नाम से भी जानते हैं। लौह पुरुष के द्वारा यहाँ पे जो कदम उठाया गया, जिसके बाद जो पूरा भारत है ना अखंड भारत बन सका, ठीक है। अखंड भारत का सपना तो अभी भी पूरा नहीं हुआ, इन फ्यूचर भगवान करेगा, ठीक है, माता रानी करेंगी, अभी नवरात्रों का टाइम चल रहा है तो शायद अखंड भारत का सपना भी अपना पूरा हो जाएगा। तो अखंड भारत जो आज पाँच सौ पैंसठ जो हमारा दिखता है ना भारत का स्वरूप, वो कहीं ना कहीं जो हमारे लौह पुरुष थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, उनके द्वारा किया गया। चलो यहाँ पे मैं क्वेश्चन ऑफ द वीडियो आप सबसे पूछूंगा। सरदार वल्लभ भाई पटेल ने एक लेटर, एक पूरा प्रमाण पत्र जारी किया था जो सभी पाँच सौ पैंसठ राजवाड़ों को भेजा गया। उस प्रमाण पत्र को क्या कहा जाता है, किस नाम से बुलाया जाता है, जिसके अंतर्गत सभी राजवाड़े भारत के अंदर में शामिल हुए थे। चलिए देखते हैं कितने स्टूडेंट को पता है। ये क्वेश्चन ट्वेल्थ में भी आ रखा है, अगर ट्वेल्थ पढ़ा होगा ना थोड़ा सा याद होगा, नहीं पता है ना तो पूछिए यार, गूगल से जाके पता कीजिए, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपको नॉर्मली बेसिक नॉलेज होना चाहिए हमारे भारत के बारे में। तो यहाँ पे वीडियो एंड करेंगे, बस रिक्वेस्ट यही रहेगा कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, हमारे The E Nub के परिवार से जुड़िए और आपको दोनों चैनल को सब्सक्राइब करना है। The E Nub के ऊपर में आपको Ma History से रिलेटेड और जो भी आपका एकेडमिक कोर्स है, चाहे आप एम ए कर रहे हो, बी ए कर रहे हो, ठीक है, कुछ भी कर रहे हो ना, उससे रिलेटेड आपको यहाँ पे टाइम टू टाइम वीडियो मिलने वाला है। और नब इन्फो पे जितने भी कॉलेज से रिलेटेड अपडेट है ना, कि आपका एग्जाम कब होगा, असाइनमेंट कैसे बनाना है, सब कुछ यहाँ पे नब इन्फो पे मिलने वाला है। तो दोनों चैनल को सब्सक्राइब करना है और हमारे The E Nub के परिवार को बड़ा करना है। अभी हम साठ हज़ार के नंबर पे पहुंच चुके हैं, जल्दी से जल्दी इसको लाख, दस लाख, पाँच लाख के बराबर में करना है, करोड़ों के अंदर में पहुंचाना है, ठीक है। The E Nub का परिवार जितना बड़ा होगा ना, तो हमारा जो काम करने का तरीका है और जो इंजॉयमेंट है ना, किस तरीके से हम कर रहे हैं, जितना अच्छे से हम डिलीवर करना चाहते हैं अपनी बातों को, हम और अच्छे से मेहनत करके कर पाएंगे। और अगर आपको नोट्स चाहिए तो डिस्क्रिप्शन के अंदर में आपको गूगल Blogger का लिंक मिल जाएगा, डायरेक्टली आप Ma History के नोट्स को स्टडी वहां से कर सकते हैं। यहाँ पे वीडियो एंड करते हैं। Thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.